हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का न्यू अपडेट के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो अपडेट है आपकी रहने वाली है कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन फॉर्म 2025 का स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप इस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और आपको फॉर्म में Signature upload करने में दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, कैसे आपको सिग्नेचर का विड्थ और हाइट सेट करना है, कैसे फाइल का साइज़ सेट करना है अपने मोबाइल या लैपटॉप या पीसी से, आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे 2024 का फॉर्म में बहुत सारे कैंडिडेट ने सिग्नेचर में मिस्टेक कर दिया था, गलती कर दिया था, जिससे उनका जो फॉर्म होता है रिजेक्ट हो गया था एडमिट कार्ड आने के टाइम। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। क्या-क्या गलती आप लोगों को नहीं करना है इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। तो आपको ये वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है, पूरा लास्ट तक वॉच करना है। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे दोस्तों। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सिग्नेचर और फोटोग्राफ अपलोड सेक्शन में आ चुका हूँ। सिग्नेचर के लिए मैं अभी इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस प्रकार आप लोगों को Signature upload करना है। फ़ोटो के लिए मैं नेक्स्ट जो वीडियो होता है लेके आऊँगा, उसमें आप लोगों को बताऊँगा कि किस प्रकार आपको लाइव फ़ोटो कैप्चर करना है। तो इसके लिए आप सबसे पहले आ जाएंगे यहाँ पे Signature upload सेक्शन में। यहाँ पे आपको जो भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है वो आपको रीड करना मैंडेटरी है। अगर आप रीड नहीं करते हैं और ऐसे ही आप Signature upload कर देते हैं तो आपका सिग्नेचर रिजेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे बोला गया है कि आपका जो फ़ोटो होता है इसका फाइल का जो साइज़ होता है वो आपका जेपीजी है जेपीईजी फॉर्मेट में, जो कि आपका 10 केबी से 20 केबी के बीच में होना चाहिए, मतलब 10 से 20 केबी के बीच में आपका यहाँ पे होना चाहिए। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसका जो डायमेंशन है वो आपका यहाँ पे होना चाहिए 600 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट होना चाहिए। मतलब कि आपको 600 इसका विड्थ रखना है और इसका जो हाइट होता है वो आपको 200 रखना है। इस प्रकार इसका विड्थ और हाइट रखना है। इसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर में बोला गया है कि आपका सिग्नेचर बिल्कुल भी ब्लर नहीं होना चाहिए। ब्लर अगर आपका होता है सिग्नेचर तो आपका यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। और जो भी यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल बोला गया है, जो भी आपको डायमेंशन बोला गया है वो आपका यहाँ पे सही होना चाहिए। और आपको देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका प्रॉपर कुछ इस टाइप से आना चाहिए। ऐसे नहीं कि आपको यहाँ पे लास्ट में आपने यहाँ पे सिग्नेचर किया है, आपका सिग्नेचर यहाँ पे कट गया है, लास्ट में इस प्रकार आपका सिग्नेचर कट गया है। तो यह जो सिग्नेचर होता है वो आपका कटना नहीं चाहिए, प्रॉपर आपका इस प्रकार यहाँ पे अपलोड होना है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हम रिसाइज करते हैं सिग्नेचर को। इसके बाद मैं आप लोगों को अपलोड करके दिखाऊंगा कि किस प्रकार आप लोगों को सिग्नेचर को अपलोड करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को अपना मोबाइल से कैसे रिसाइज करना है ये मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, इस वाले एप्लीकेशन से रिसाइज करना चाहते हैं तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं प्ले स्टोर से। फ़ोटो रिसाइजर सर्च करेंगे, ये एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा।
फ्री वर्जन है, इसके लिए आपको कोई भी फीस पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। इससे आपका जो रिजल्ट होता है, सिग्नेचर या फोटोग्राफ को रिसाइज करेंगे तो आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पे सेलेक्ट फ़ोटो में क्लिक करेंगे और आपको उस वाले फ़ोटो को सेलेक्ट करना है जो फ़ोटो को आप अपलोड करना चाहते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, सिग्नेचर को। तो मैं यहाँ पे सिग्नेचर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। कोई भी यहाँ पे एक सिग्नेचर को यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ कुछ इस टाइप से। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमको ये ध्यान रखना है कि इसका जो विड्थ और हाइट होता है वो आपका क्या रहना है यहाँ पे 600 और 200 के बीच में, और जो कि यहाँ पे हमारा 600 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट बिल्कुल भी नहीं है। तो इसको हम रिसाइज़ करेंगे दोस्तों। यहाँ पे रिसाइज़ करने के लिए आप यहाँ पे रिसाइज़ में क्लिक कर देंगे। अगर आप क्रॉप करना चाहते हैं, रोटेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको कर सकते हैं। रिसाइज करने के लिए रिसाइज में क्लिक करेंगे। इसके पश्चात आपको ऊपर के स्क्रॉल करना होगा कुछ इस टाइप से। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज। इसमें आपको कस्टम में क्लिक कर देना है। इसके बाद आप इस वाले बॉक्स में अनटिक करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आपको जैसे यहाँ पे जो भी स्टेप मैं यहाँ पे फॉलो कर रहा हूँ वही स्टेप को आपको करते जाना है। आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका रिसाइज हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे फाइल का जो साइज़ होता है वो आपको ट्वेंटी के बी से ज़्यादा नहीं रखना है। तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अपना जो फाइल का जो साइज़ होता है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पे दस के बी से कम नहीं होना चाहिए और आपका बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दस और बीस के बी के बीच में होना चाहिए। ये आपका के बी में टिक होना चाहिए और यहाँ से आप इसको ओके में क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे ओके में क्लिक कर देंगे आपका सिग्नेचर रिसाइज हो जाएगा कुछ इस टाइप से। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो विड्थ और हाइट होता है परफेक्ट यहाँ पे रिसाइज हो चुका है, पर फाइल का जो साइज होता है थोड़ा सा कम या ज़्यादा हो सकता है। इससे कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। एक बात मैं और आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे जब आप सिग्नेचर करेंगे तो आपको ब्लू या ब्लैक इंक का यूज़ करके आपको सिग्नेचर करना है। रेड इंक का बिल्कुल भी यूज़ करके सिग्नेचर नहीं करना है, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। और आप जब सिग्नेचर करेंगे तो आपको ए फोर साइज़ का जो पेपर होता है, वाइट पेपर, उसमें आपको सिग्नेचर करना है कुछ इस टाइप से जैसे मैंने यहाँ पे किया है। इसके बाद आप इसको सेव करने के लिए आप यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में जाएंगे और इसको आप सेव कर लेंगे अपना गैलरी में। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं बात करूँगा किस प्रकार आपको लैपटॉप या पीसी से रिसाइज़ करेंगे इसी सिग्नेचर को। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लैपटॉप या पीसी से रिसाइज़ करने के लिए आपको गूगल में आना होगा। यहाँ पे आप सर्च करेंगे फ़ोटो रिसाइज़र। तो कुछ इस टाइप से जैसे यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ, कुछ इसी टाइप से आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे फ़ोटो रिसाइज यहाँ पे सर्च करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको एक साइड देखने को मिल जाएगा, इमेज रिसाइज। सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे रिसाइज करने के लिए, इमेज को रिसाइज करने के लिए आप इसी वाले वेबसाइट में क्लिक कर देंगे। इसके पश्चात आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप उस वाले सिग्नेचर को सेलेक्ट करेंगे जिसको आप रिसाइज करना चाहते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे अभी जो मैं सिग्नेचर यहाँ पे रिसाइज़ कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे दूसरा सिग्नेचर ले लिया। जो सिग्नेचर मैंने पहली बार रिसाइज़ किया था उस वाले सिग्नेचर को नहीं ले रहा हूँ, किसी अदर सिग्नेचर को यहाँ पे मैंने ले लिया है। तो इस प्रकार आप लोगों को सिग्नेचर यहाँ पे कर लेना है। इसके बाद आपका जो सिग्नेचर होता है दोस्तों, यहाँ पे रिसाइज़ करने के लिए अपना लैपटॉप या अपना जो भी लैपटॉप या पीसी होता है उसे रिसाइज़ करने के लिए आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा साइड में रिसाइज, इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको डायमेंशन सेट करना है। डायमेंशन सेट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अनलॉक करना होगा।
अनलॉक करने के पश्चात आप यहाँ पे इसका विड्थ और हाइट सेट कर सकते हैं सही से। तो आप यहाँ पे सिंपली 600 कुछ इस टाइप से आपको टाइप करना है और आपको इस वाले बॉक्स में यहाँ पे 200 टाइप करना है, क्योंकि इसका जो विड्थ और हाइट होता है हमको 600 और 200 के बीच में रखना है। तो कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे 200 टाइप कर देना है, यहाँ पे कोई भी गलती नहीं करना है। इस प्रकार आप यहाँ पे 200 यहाँ पे टाइप करेंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे 600 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट रहना चाहिए। फाइल का जो साइज़ होता है मैंने पहले ही बता दिया है कि टारगेट जो फाइल साइज़ होता है वो आपका ट्वेंटी के बी से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए और आपका दस के बी से कम नहीं रहना चाहिए। तो आप यहाँ पे सिंपली कुछ इस टाइप से आपको अट्ठारह के बी या बीस के बी में आप यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको रिसाइज में क्लिक करना है। रिसाइज का बटन आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस टाइप से। रिसाइज में क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे रिसाइज में क्लिक करेंगे आपका सिग्नेचर रिसाइज हो जाएगा कुछ ही मिनट में। इसके बाद आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके आप इसको देख सकते हैं कि आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका प्रॉपर रिसाइज हुआ है या नहीं हुआ है। तो कुछ इस टाइप से आपको रिसाइज कर लेना है। यहाँ पे अभी आपको डायमेंशन जो होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। 200 और 600 के बीच में ये आपका डायमेंशन सेट हो चुका है। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं अपलोड करके दिखा देता हूँ किस प्रकार आप लोगों को सिग्नेचर को अपलोड करना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं सिग्नेचर अपलोड सेक्शन में आ चुका हूँ। सबसे पहले मैं ये सिग्नेचर को यहाँ से कट करूँगा। तो सिंपल यहाँ पे मैं कट करता हूँ। इसके बाद अपलोड सिग्नेचर में क्लिक करूँगा। उस वाले सिग्नेचर को यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा जो सिग्नेचर को मैंने यहाँ पे रिसाइज़ किया है। इसके बाद मैं यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। कुछ इस टाइप से देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड हो चुका है। यहाँ पे आप लोगों को ऐसे ही सिग्नेचर अपलोड कर लेना है। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने रिसाइज करके दिखाया था, जो कि यहाँ पे गूगल से रिसाइज किया था, उसको भी यहाँ पे मैं अपलोड करके दिखा दे रहा हूँ। इसके लिए आपको सिंपल यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर में क्लिक करना होगा। इसके बाद आप सिग्नेचर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप इसको डन कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे सिग्नेचर को अपलोड कर देते हैं तो कुछ इस टाइप से आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपको अपलोड हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो सिग्नेचर होता है इसको मैंने क्रॉप नहीं किया है, इसीलिए यहाँ पे साइड में जो होता है ब्लैक ब्लैक वो देखने को मिल रहा होगा। तो आपका जो सिग्नेचर होता है ब्लैक पार्ट जो होता है वो आपको रिमूव कर देना है, कट कर देना है। इसके बाद आपको रिसाइज करना है, तो आपका जो सिग्नेचर होता है आपका सही से यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार आप लोगों को आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपको अपलोड कर देना है। I hope आप लोगों को ये जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। मेरे द्वारा सिग्नेचर अपलोड करवाना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो। इसके लिए आप लोगों को कोई भी फीस वगैरह देने की आवश्यकता नहीं है। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Take care, bye bye, thank you so much guys video last तक देखने के लिए।